आज मैं चल रही हूँ कुछ नए तरीके की प्याज की पकौड़ी बनाने के लिए। तो ये हमारा बेसन हो गया, कस्तूरी लाल मिर्च, स्वाद अनुसार नमक, हल्दी और ये धनिया और ग्रीन चिल्ली, यानी ग्रीन मिर्च, ये सब कुछ डाल करके मिक्स करना है और थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके मुझको ये अच्छा बैटर बनाना है। और ये हमारा बैटर तैयार हो रहा है अच्छी तरीके से। इसी प्रकार से मुझको चलाते रहना है और बहुत ही अच्छी क्वांटिटी इसकी बनेगी, खाने में भी बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो ये मैंने प्याज डाल दिए, इसी प्याज की ही पकौड़ी बनानी है। और वाकई ही अगर एक बार बनाएँगे ना तो ऐसा मन करेगा कि हम बार बार बनाइए। बहुत ही लुक बहुत ही अच्छा देखने में आएगा और लुक भी अच्छा देखने में और खाने में भी बहुत अच्छा टेस्ट बढ़ेगा। तो आप एक बार ज़रूर बनाएँ इस प्रकार से। और कहने के क्या है, ज़रूर एक बार जब ट्राई करेंगे जब भी तो कोई जानोगे कि बढ़िया बनी है या कैसे बनी है। तो स्वाद जब भी मिलता है, खाने बना बनाओगे जब स्वाद देखने में और खाने में लगेगा। तो आप ज़रूर बनाएँ इस प्रकार से हमारे तरीके से प्याज की पकौड़ी। तो मैंने प्याज की पकौड़ी डाल दी है सारी, ये देखो ओके हो चुकी हैं, बिल्कुल सुरख गोल्डन निकाल रही हूँ बढ़िया। और ये करारी भी बनी है बेस्ट, बहुत अच्छी ये बन गई है। इसी प्रकार से मुझको और भी बनानी है, तो ये मैं निकाल रही हूँ। ये हमारा आलू का बेटर है, कुछ आलू ये मैंने फोड़ लिए हैं, हरी मिर्च, धनिया बारीक कटा हुआ धनिया, प्याज बारीक कटा हुआ, मैंने सारे ये टिक्की का साइज दिया है। और वो जो मेरा बेटर बचा हुआ था ना बेसन का, प्याज की पकौड़ियों का, उसमें लपेट के मैं ये आलू की टिक्की रख रही हूँ कढ़ाई में। देखो कितनी अच्छी, ऐसे लग रहा है कोई जान ही नहीं पाएगा प्याज की है ये पकौड़ी या आलू की है। तो मैं ये दो तरीके की पकौड़ी आज तैयार कर दी। रम, रमजान का महीना चल रहा है तो मैं सोच रही हूँ कुछ थोड़ा अच्छा नया दिखना चाहिए। तो आज पंद्रहवा रमजान है तो मैंने ये आज पकौड़ी ऐसी बनाई है। प्याज।